दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आज हरियाणा विधानसभा के चुनाव के परिणाम आ गए। उस विधानसभा चुनाव का परिणाम जिसका लोगों को लंबे समय से इंतजार था। हरियाणा विधानसभा चुनाव का रिजल्ट जिसको लेकर के तमाम कयास थे, तमाम अनुमान थे, तमाम आंकड़े थे, तमाम एग्जिट पोल थे, तमाम सर्वे थे, लेकिन सब ध्वस्त हो गए। और चुनाव परिणाम आया जिसके अंदर नायब सिंह सैनी, जिनके नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी चुनाव मैदान में थी, एक बार फिर नायाब होकर निकले। अगर हम कहें तो 2019 में दीपावली के दिन मनोहर लाल जी ने हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी, तो फिर अब दशहरे पर हरियाणा में संभवतः नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री पद का कार्यभार संभाल सकते हैं, दोबारा मुख्यमंत्री बन सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा में हूं क्योंकि मैंने आपसे पहले चर्चा की थी फरीदाबाद लोकसभा की। इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा में हूं एक ऐसी लोकसभा, पूरे हरियाणा की एकमात्र ऐसी लोकसभा जहां पर कि 9 की 9 विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने अपना परचम फहराया, या ये कह दूं कि वो लोकसभा जिसको karnal कहते हैं, कर्ण की नगरी karnal, और अब अगर कह दें कि मनोहर लाल की नगरी karnal, उस karnal के अंदर 9 के 9 कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी के चुनाव जीत गए। यानी कि पूरे हरियाणा के अंदर एकमात्र ऐसी संसदीय सीट जिस पर सभी प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी के जीते या एक ही पार्टी को मेजोरिटी मिली। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक बात का जिक्र जरूर करूंगा कि जब चुनाव चल रहा था तो चुनाव के दौरान में तमाम सर्वे करने वाली एजेंसीज, तमाम एनालाइज करने वाले लोग, उसके अंदर चाहे वो Social मीडिया के थे, चाहे वो डिजिटल मीडिया के थे, चाहे वो प्रिंट मीडिया पर था, जब जब बात ये चलती थी कि भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव के अंदर कहीं प्रदर्शन उसका फीका हो सकता है, तो ठीकरा फोड़ा जाता था, कहा जाता था कि मनोहर लाल की वजह से ये हो रहा है। लेकिन अब जब चुनाव परिणाम आए तो मनोहर लाल ने दिखा दिया कि वे यूं ही राजनीति के कोई कुशल बाजीगर या कुशल खिलाड़ी नहीं है। करनाल लोकसभा सीट एकमात्र ऐसी लोकसभा सीट रही जिस पर भारतीय जनता पार्टी के सभी कैंडिडेट चुनाव जीते। जब चुनाव चल रहा था तो कभी karnal को लेकर के कहा जाता था कि karnal विधानसभा सीट जो सीएम सिटी थी वहां पर भारतीय जनता पार्टी पिछड़ सकती है। कभी पानीपत सिटी को लेकर के कहा जाता था कि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी पिछड़ सकती है। समालखा को लेकर के कहा जाता था यहाँ भाजपा पिछड़ सकती है, लेकिन तमाम आंकड़े एक साइड हो गए। मैं आपको बताऊं तो 9 के 9 विधानसभा सीटों पर जो चुनाव परिणाम रहे, तो सबसे पहले बात आएगी karnal हेडक्वार्टर की। karnal से जगमोहन आनंद को टिकट मिला भारतीय जनता पार्टी का। जगमोहन आनंद को मनोहर लाल जी की छाया समझा जा सकता है।
जगमोहन आनंद मनोहर लाल का काफ़ी कामकाज देखा करते थे और जगमोहन आनंद इस चुनाव में बड़े अंतर से विजयी हुए। उन्होंने इस चुनाव के अंदर यहाँ पर सुमिता सिंह जो कैंडिडेट थी कांग्रेस पार्टी की, उनको बड़े मार्जिन से चुनाव में हराया। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर यहाँ पर एक प्रमुख विधानसभा सीट थी इसराना, पानीपत जिले की सीट है और करनाल लोकसभा की। यहाँ पर राज्यसभा के सदस्य कृष्णलाल पंवार चुनाव लड़ रहे थे। कृष्ण पंवार इस चुनाव में थे भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर, पिछला चुनाव हार गए थे विधानसभा का, उसके बाद राज्यसभा के मेंबर बने। अनुसूचित मोर्चा के हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं कृष्णलाल पंवार। और इस चुनाव के अंदर कृष्णलाल पंवार ने इसराना विधानसभा सीट जीत ली और वहां पर जो पुराने निवर्तमान कांग्रेस के विधायक थे उनको हरा दिया। अगली विधानसभा की बात करेंगे तो फिर एक प्रयोग हुआ था असंध के अंदर। योगेंद्र राणा जो भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष हैं उनको टिकट दिया गया असंध से और योगेंद्र राणा भी इस सीट पर विजयी रहे। शमशेर गोगी को इन्होंने इस विधानसभा सीट से हरा दिया और हार का मार्जिन भी बड़ा हुआ, बड़े अंतर से हराया। आपको ध्यान आएगा जब बात करेंगे शमशेर गोगी तो जिन्होंने विधानसभा चुनाव के दौरान अपना घर भरने की बात कही, जनता को रास नहीं आई, उनको उनके घर बिठा दिया वापस घर भरने की बजाय, और यहाँ से योगेंद्र राणा चुनाव जीत गए। ये भी मनोहर लाल की पसंद थी। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर बात करेंगे नीलोखेड़ी की। नीलोखेड़ी विधानसभा से भगवान दास कबीरपंथी इससे पहले विधायक थे 2014 में, 2019 में चुनाव हार गए थे और 2024 में यहाँ से 19 में निर्दलीय विधायक जीते थे और 2024 में एक बार फिर भगवान दास कबीरपंथी चुनाव जीत गए। अगर अगली बात करेंगे तो फिर इंद्री, करनाल की विधानसभा सीट है इंद्री, रामकुमार कश्यप निवर्तमान विधायक भी हैं, पिछले विधायक यानी कि 2019 से 24 विधायक थे। राकेश कंबोज को टिकट दिया था कांग्रेस पार्टी ने। चर्चाएं होती थी, तमाम पैनलिस्ट कहते थे कि राकेश कंबोज चुनाव जीतेंगे, लेकिन रामकुमार कश्यप ने राकेश कंबोज को बड़े अंतर से चुनाव में हरा दिया। एक ये वाली सीट भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई। अगली विधानसभा आती है घरौंदा। घरौंदा से हरविंदर कल्याण को टिकट दिया भारतीय जनता पार्टी ने। तीसरी बार लगातार विधायक बनने में कामयाब हुए और हरविंदर कल्याण मनोहर लाल के सबसे नज़दीकियों में नवरत्नों में माने जाते हैं। किसान आंदोलन के दौरान घरौंदा के अंदर काफ़ी बड़े प्रदर्शन हुए थे। तमाम मीडिया पैनलिस्ट और तमाम एनालिस्ट करने वाले लोग कहते थे कि घरौंदा में हरविंदर कल्याण को समस्या आ सकती है, लेकिन वो भी यहाँ पर बड़े अंतर से चुनाव जीत गए। बात होगी पानीपत सिटी सीट की। पानीपत, यहाँ से पानीपत सिटी से रोहिता रेवड़ी विधायक थी 2014 में। 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने उनका टिकट काट दिया। बाद में वो नाराज हुई और कांग्रेस में चली गई रोहिता रेवड़ी।
2019 में प्रमोद विज विधायक बने थे। 2024 के चुनाव में एक बार फिर से प्रमोद विज को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया। सामने थे वीरेंद्र बुल्ले शाह। रोहिता रेवड़ी कांग्रेस में गई, लेकिन टिकट वहां भी नहीं मिली। रोहिता रेवड़ी चुनाव मैदान में निर्दलीय थी। और आप देखें तो प्रमोद विज बड़े अंतर से चुनाव जीते हैं। प्रमोद विज के लिए कहा जा रहा है कि उनके साथ दो फैक्टर थे। एक, प्रमोद विज की अपनी छवि, कहा जाता है कि प्रमोद विज बहुत शरीफ और बहुत सभ्य सौम्य व्यक्तित्व हैं। और दूसरी बात उनके लिए कही जाती है कि मनोहर लाल के प्रिय लोगों में से एक हैं। और एक अंतिम विधानसभा सीट इस लोकसभा की, पानीपत ग्रामीण, महिपाल ढांडा। महिपाल ढांडा भी इस विधानसभा सीट से बड़े अंतर से चुनाव जीत गए। महिपाल ढांडा के सामने सचिन कुंडू थे और उनको उन्होंने बड़े अंतर से चुनाव में हरा दिया, यानी कि नौ की नौ विधानसभा सीटें। एक बार आपको फिर से दोहरा देते हैं, करनाल लोकसभा की नौ वो सीटें जिन पर कि मनोहर लाल कह सकते हैं, जिन पे मनोहर लाल सारथी थे मुख्यमंत्री। करनाल लोकसभा की ये नौ विधानसभा सीटें जिनके सारथी कह सकते हैं मनोहर लाल को, जिनके सारथी थे मनोहर लाल, और नौ की नौ विधानसभा सीटें जीतने में कामयाब हुए। महिपाल ढांडा पानीपत ग्रामीण, प्रमोद विज पानीपत सिटी, जगमोहन आनंद करनाल, कृष्णलाल पंवार इसराना, योगेंद्र राणा असंध, मनमोहन भड़ाना समालखा। मनमोहन भड़ाना ने धर्म सिंह छोकर को बड़े अंतर से चुनाव में हराया। मनमोहन भड़ाना समालखा, भगवान दास कबीरपंथी नीलोखेड़ी, रामकुमार कश्यप इंद्री और हरविंदर कल्याण घरौंदा। ये वो नौ चेहरे हैं, ये वो नौ कमल के फूल हैं करनाल लोकसभा के, जिनको कि खिलने में मनोहर लाल के सहयोग को नकारा नहीं जा सकता। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।